Hello students, myself Shabana Khan, Department of Sociology from Career Convent Girls PG College. आज का हमारा टॉपिक है social action. Social plus action मतलब सोशल का अर्थ होता है जो कार्य हमें सोसाइटी में करना होता है उसे हम सोशल कहते हैं। लेकिन जो एक्शन है, जैसे कि हम पढ़ रहे हैं, डांस कर रहे हैं या कोई भी वर्कआउट कर रहे हैं, उसे हम एक्शन कहते हैं। एक्शन तो बहुत सारे होते हैं, जैसे कि स्विमिंग करना, किसी को मारना, ये सब एक्शन होते हैं। लेकिन कुछ एक्शन ऐसे होते हैं जो समाज से रिलेटेड होते हैं, उसे हम Social action कहते हैं। जैसे जैसे किसी जगह पर फ्लड आ रहा तो लोगों क्या करते हैं, मिलकर डैम बनवा दें, तो ऐसे कार्य को हम लोग Social action कहते हैं। मतलब ये ये वो कार्य होते हैं जिससे कोई सामने वाला इफ़ेक्ट हो, प्रभावित हो, तो हम उसे Social action कहते हैं। Social action के जो फाउंडर हैं वो है मैक्स वेबर। Social action जो है मैक्स वेबर ने अपने विचार दिए थे। आगे चलकर इस पर टॉलकट पर्सन्स ने भी काफ़ी कार्य किए थे। जो मैक्स वेबर हैं इनके बारे में हम लोग जानेंगे। ये मैक्स वेबर जो हैं ये जर्मन के निवासी थे और इनका जन्म 21 अप्रैल 1864 को इरफट नामक स्थान में एक संपन्न परिवार में हुआ था। इनके पिताजी जो थे एक संपन्न वकील होने के कारण कुछ समय तक ये बर्लिन की एक नगर में सरकार में कार्य किए। इन्होंने जो थ्योरी दिए हैं social action, structure and social Weber, his approaches to understand society. इन्होंने समाज के बारे में काफ़ी कार्य किए थे। इनकी जो कुछ पुस्तकें हैं वो काफ़ी फेमस हैं, जैसे कि एन एसे ऑन मेथोडोलॉजी, ये इनकी प्रथम पुस्तक है जो काफ़ी फेमस थी। और इनकी सेकंड बुक्स है a discussions of agrarian policies in eastern Germany. Third books है इनका the protest ethic and the strip of capitalism. इन्होंने जो है कृषि कृषि के बारे में, प्रोटेस्ट धर्म के बारे में इन्होंने अपने काफ़ी विचार दिए हैं वेबर ने। इनका जो इनका जो जीवन काल था सिर्फ छप्पन वर्ष की आयु तक ही थी। इनकी जो मृत्यु है 1920 में निमोनिया के कारण हुई थी हुई थी। ये मैक्स वेबर जो हैं इन्होंने इंग्लिश में एक परिभाषा दी थी जिसे कहते हैं the action which affect the other people.
other people. इसका मतलब ये है कि मतलब वो कार्य हमारा सम Social action कहलाता है जिससे कोई सामने वाला व्यक्ति प्रभावित हो। मैक्स वेबर ने जो परिभाषा दी थी समाजशास्त्र पे, इन्होंने कहा था sociology is the science of social action. मतलब ये है कि आ, स, स, ऐसा कार्य, ऐसा एक्शन कर, ऐसा एक्शन जिससे सामने वाला प्रभावित हो, तो इसे हम Social action कहते हैं। जैसे कि द मतलब जैसे the driver is dancing the driving the car, ये हमारा कार्य Social action होता है। The students reading book, ये कार्य हमारा Social action नहीं होगा, क्योंकि जो पुस्तक पढ़ी जा रही वो स्वयं के लिए पढ़ी जा रही, किसी और के लिए नहीं पढ़ी जा रही है, तो ये कार्य हमारा Social action नहीं कहलाएगा। The driver is driving the car, ये कार्य है Social action. जैसा कि आ, मैं ड्राइव कर रही हूँ और दूसरा वाला बैठ के आराम से एक जगह से दूसरे स्थान पर जा रहा है, तो ये कार्य हमारा क्या है, Social action. हाँ, ये जैसे कुछ लोग समाज में रहते हैं और उनके बीच में कम्युनिकेशंस होते हैं, तो ये हमारा Social action कहलाता है। और जैसे आए हम अकेले रहें, आइसोलेट हो जाएं या फिर किसी जंगल में चले जाएं, तो ये कार्य हमारा Social action नहीं कहलाएगा। हमारा Social action वो कार्य कहलाएगा हम समाज में रहकर समाज के लोगों को प्रभावित करें, वो कार्य हमारा सामाजिक कहलाएगा। जैसे कि हम बैंक में जाते हैं और पैसे जमा करते हैं, या फिर मार्केट जाएं या सब्जी लेने जाएं या किसी के लिए टीच करें, टीचिंग का कार्य करूं या किसी के स्टूडेंट्स हूँ, तो उनके बीच कम्युनिकेशंस होते हैं, तो ये कार्य हमारा सामाजिक कहलाता है। अब हमारा आता है टाइप्स ऑफ Social actions. सामाजिक क्रिया के चार प्रकार होते हैं, traditional social action, affective social actions, value rational social actions and instrumental rational actions. हम चार तरह के सामाजिक क्रिया पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि रेशनल Social actions, कि जैसे कि हम कभी भी, जैसे कोई भी कार्य हम जैसे अपने विवेक पूर्वक करते हैं या हम किसी जैसे वाटर पार्क खोलते हैं तो हम क्या करते हैं, बहुत ही सोचते समझते हैं कि यदि हम वाटर पार्क बना रहे हैं तो कोई नहाने आएगा कि नहीं आएगा, इसमें आनंद लेगा कि नहीं लेगा, या फिर उसमें मस्ती करेगा। तो इसे क्या होता है, इसे हम देखते हुए जैसे इन व्यक्तियों के डिमांड को पूरा कर पूरा करते हैं, तो हम क्या करते हैं कि प्रोड्यूस करेंगे और उनकी सैलरी देखेंगे, तो ये कार्य हमारा रेशनल Social action कहलाता है।
फिर ये हमारा होता है इवोल्यूशन Social actions. इसमें क्या होता है कि जैसे कि हम आईएएस ऑफिसर बनते हैं तो हम गॉड से प्रेयर करते हैं कि हम आईएएस बन जाएं, या फिर हम आईएएस नहीं बनते हैं, सोचते हैं कि नहीं बन पाएंगे, तो हम आ, सच में क्या भगवान मेरा कार्य पूर्ण करे, पूरा करेंगे या नहीं करेंगे, तो हम इस तरह से सोचने लगते हैं। और यदि अगर हम प्रेयर नहीं करते हैं तो सामने वाला कहता है कि आप इतना बड़ा कार्य करने जा रहे हैं तो कम से कम आप गॉड से प्रेयर तो कर सकते हैं कि आपका कार्य शायद पूरा हो जाए या फिर ना हो। तो जो हमारे हाथ में है वो हमें करना चाहिए। हम जैसे चर्च जाते हैं तो क्या है, ये हमारा एवोल्यूशन Social action होता है। हम लोग सोच में पड़ जाते हैं कि ये कार्य करें या ना करें। फिर थर्ड पॉइंट हमारा था इफेक्टिव Social actions. ये वो Social actions होता है जैसे कि हमारे ह्यूमन बॉडी होता है और उसके पीछे एक रीढ़ की हड्डी होती है और उसके अंदर स्पाइनल कॉर्ड होता है। तो इसमें क्या होता है कि ब्रेन से जुड़ा होता है। ये हमारा बॉडी स्ट्रक्चर है। तो ये क्या होता है, जो हमारा स्पाइनल कॉर्ड है वो ब्रेन से जुड़ा होता है। तो ब्रेन हमें समझा बुझा के तो कार्य करा लेता है, लेकिन जो स्पाइनल होता है वो बहुत ही ज़िद्दी टाइप का होता है। तो स्पाइन क्या करता है वो, जैसे कि ये क्या होता है, जैसे कि हम लोग देखते हैं कि हम लोग अगर ओवन में केक बेक कर रहे हैं तो हम क्या करते हैं कि बेक होने वाला होता है तो हम लोग क्या करते हैं इसमें आ, मतलब हम लोग जल्दी से अपने हाथ को डाल देते हैं। तो क्या होता है, मेरा हाथ जल जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं, फ़ौरन अपने हाथ को खींच लेते हैं। तो क्या होता है, इससे जो केक प्लेट पे रखा था वो प्लेट समेत नीचे गिर जाता है। तो ये क्या होता है कि हमारा ये कार्य जो होता है वो इफेक्टिव Social action कहलाता है। मतलब किसी के आ, किसी के साथ हमारा कार्य जो है जुड़ा हुआ है। हमारा हाथ जला तो हमने अपने हाथ को खींच लिया। जैसे कि हम एग्जाम्पल में देखते हैं कि इमोशंस, बिहेवियर, लव, हेट या एंगर, ये सोचता समझता नहीं है, तुरंत कर देता है। तो ये क्या है, ये हमारा इफेक्टिव Social actions कहलाता है। फिर हमारा आता है ट्रेडिशनल Social actions. ये वो एक्शंस होता है जिसमें हम लोग देखते हैं कि हमारे प्राचीन काल में ये होता था कि सती प्रथा होती थी, जो उसमें होती थी कि इसमें क्या होता था कि पति पत्नी अगर हैं, अगर पति की मृत्यु हो जाती है तो पत्नी को क्या करते थे, दाह संस्कार में ही उनको भी जला दिया जाता था। तो इसमें क्या होता था कि पत्नी को भी उनकी इच्छा के विरुद्ध उस आग में डाल दिया जाता था। तो ये क्या होता था, ये हमारा ट्रेडिशनल एक्शन कहलाता था। ये कार्य जो हमारा है सदियों से चलता चला आया है, तो इसे हम कहते थे ट्रेडिशनल Social action. मतलब ये कार्य हमारा पारंपरिक पारंपरिक प्रथा होती है जिसमें क्या होता है।